Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे सार्वजनिक परीक्षा अनुचित साधनों की रोकथाम विधेयक 2024 के बारे में। सार्वजनिक परीक्षा अनुचित साधनों की रोकथाम विधेयक 2024 को लोकसभा में पेश किया गया है। विधेयक का उद्देश्य सार्वजनिक परीक्षा प्रणाली में अधिक पारदर्शिता, निष्पक्षता और विश्वसनीयता लाने के लिए अनुचित तरीकों को रोकना है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अपने अभिभाषण में भी कहा था कि हमारी सरकार पेपर लीक रोकने के लिए बिल लेकर आएगी। कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने इस विधेयक को सबसे पहले निचले सदन लोकसभा में पेश किया। लोकसभा में पास होने के बाद इसे ऊपरी सदन यानी कि राज्यसभा में पेश किया जाएगा। दोनों सदनों में पास होने के बाद इसे राष्ट्रपति के पास मंजूरी के लिए भेजा जाएगा और अनुमति मिलने के बाद ये कानून लागू हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि किसी परीक्षा में अनुचित साधन के प्रयोग का क्या मतलब होता है। इस विधेयक में अनुचित साधन से क्या तात्पर्य है? विधेयक की धारा तीन में कम से कम पंद्रह कार्यों को सूचीबद्ध किया गया है जो सार्वजनिक परीक्षाओं में मौद्रिक या गलत लाभ के लिए अनुचित साधनों का उपयोग करने के बराबर है। इन कृत्यों में शामिल है प्रश्न पत्र या उत्तर कुंजी या उसके हिस्से का लीक होना और इस तरह के लीक में मिलीभगत, बिना अधिकार के प्रश्न पत्र या optical mark recognition response sheet तक पहुंचना या कब्जा लेना, optical mark recognition response sheet सहित उत्तर पुस्तिकाओं के साथ छेड़छाड़, सार्वजनिक परीक्षा के दौरान किसी अनधिकृत व्यक्ति द्वारा एक या अधिक प्रश्नों का समाधान प्रदान करना और सार्वजनिक परीक्षा में प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से उम्मीदवार की सहायता करना। इसके अलावा यह अनुभाग उम्मीदवारों की शॉर्ट लिस्टिंग या किसी उम्मीदवार की योग्यता या रैंक को अंतिम रूप देने के लिए आवश्यक किसी दस्तावेज के साथ छेड़छाड़ को भी सूचीबद्ध करता है। कंप्यूटर नेटवर्क या कंप्यूटर संसाधन या कंप्यूटर सिस्टम के साथ छेड़छाड़, फर्जी वेबसाइट का निर्माण और फर्जी परीक्षा का संचालन, नकली प्रवेश पत्र जारी करना या धोखाधड़ी या मौद्रिक लाभ के लिए प्रस्ताव पत्र जारी करना गैर कानूनी कृत्य है। अब हम बात करेंगे इस विधेयक में परिभाषित कौन सी परीक्षाएं सार्वजनिक परीक्षाएं हैं। धारा दो के के तहत सार्वजनिक परीक्षा को विधेयक की अनुसूची में सूचीबद्ध सार्वजनिक परीक्षा प्राधिकरण या किसी ऐसे अन्य प्राधिकरण जिसे केंद्र सरकार द्वारा अधिसूचित किया जा सकता है द्वारा आयोजित किसी भी परीक्षा के रूप में परिभाषित किया गया है। अनुसूची में पांच सार्वजनिक परीक्षा प्राधिकरणों की सूची है। पहला है संघ लोक सेवा आयोग यानी कि UPSC, जो सिविल सेवा परीक्षा, संयुक्त रक्षा सेवा परीक्षा, संयुक्त चिकित्सा सेवा परीक्षा, इंजीनियरिंग सेवा परीक्षा आदि आयोजित करता है।
दूसरा है कर्मचारी चयन आयोग यानी कि एसएससी, जो केंद्र सरकार में ग्रुप सी गैर तकनीकी और ग्रुप बी गैर राजपत्रित नौकरियों के लिए भर्ती करता है। तीसरा है रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी, जो भारतीय रेलवे में समूह सी और डी कर्मचारियों की भर्ती करते हैं। चौथा है बैंकिंग कार्मिक चयन संस्थान आईबीपीएस, जो राष्ट्रीयकृत बैंकों और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों आरआरबी के लिए सभी स्तरों पर नियुक्ति करता है। और पांचवें स्थान पर है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए, जो JEE main, NEET UG, UGC NET, common university entrance test आदि आयोजित करती है। इन नामित सार्वजनिक परीक्षा प्राधिकरणों के अलावा केंद्र सरकार के सभी मंत्रालय या विभाग और कर्मचारियों की भर्ती के लिए उनसे जुड़े और अनधिकृत कार्यालय भी इस नए कानून के दायरे में आएंगे। केंद्र सरकार आवश्यकता पड़ने पर एक अधिसूचना के माध्यम से अनुसूची में नए प्राधिकरण जोड़ सकती है। प्रस्तावित कानून उल्लंघन के लिए क्या-क्या सजा का प्रावधान है, तो विधेयक की धारा 9 में कहा गया है कि सभी अपराध संज्ञेय, गैर जमानती और गैर समझौता योग्य होंगे, जिसका अर्थ है कि बिना वारंट के गिरफ्तारी की जा सकती है और जमानत अधिकार का मामला नहीं होगा, बल्कि एक मजिस्ट्रेट यह निर्धारित करेगा कि अभियुक्त जमानत पर रिहा होने के लिए उपयुक्त है या नहीं। एक गैर शमन योग्य अपराध वह है जिसमें शिकायतकर्ता द्वारा मामला वापस नहीं लिया जा सकता है, भले ही शिकायतकर्ता और आरोपी के बीच समझौता हो गया हो और मुकदमा आवश्यक रूप से चलना चाहिए। अनुचित साधनों और अपराधों का सहारा लेने वाले किसी भी व्यक्ति या व्यक्तियों के लिए सजा 3 से 5 साल की जेल और 10 लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। यदि दोषी जुर्माना देने में विफल रहते हैं तो विधेयक की धारा 10(1 में कहा गया है कि भारतीय न्याय संहिता 2023 के प्रावधानों के अनुसार कारावास की अतिरिक्त सजा दी जाएगी। धारा 10(2 के तहत एक सेवा प्रदाता जो परीक्षा के संचालन के लिए किसी भी कंप्यूटर संसाधन या किसी भी सामग्री का समर्थन, चाहे उसे किसी भी नाम से जाना जाता हो, प्रदान करने में लगा हुआ है तो उस पर 1 करोड़ रुपए तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। विधेयक संगठित पेपर लीक के मामले में कठोर सजा का प्रावधान करता है, जहां संगठित अपराध को सार्वजनिक परीक्षा के संबंध में गलत लाभ के लिए साझा हित को आगे बढ़ाने या बढ़ावा देने की साजिश में शामिल व्यक्तियों के समूह द्वारा गैर सरकारी गतिविधि के रूप में परिभाषित किया गया है। धारा 11(1 में कहा गया है कि संगठित अपराध के लिए सजा कम से कम 5 साल की कैद, जिसे 10 साल तक बढ़ाया जा सकता है, और जुर्माना जो 1 करोड़ रुपए से कम नहीं होगा होगा।
अब हम बात करेंगे कि सरकार ये बिल क्यों लेकर आई है। हाल ही के वर्षों में देश भर में भर्ती परीक्षाओं में प्रश्न पत्र लीक होने के मामले बहुत बड़ी संख्या में सामने आए हैं। पिछले पांच वर्षों में 16 राज्यों में पेपर लीक के कम से कम 48 मामले सामने आए हैं, जिनमें सरकारी नौकरियों के लिए भर्ती प्रक्रिया बाधित हुई है। लीक ने लगभग 1.2 लाख पदों के लिए कम से कम एक करोड़ इक्यावन लाख आवेदकों के जीवन को प्रभावित किया है। विधेयक के उद्देश्यों और कारणों का विवरण कहता है कि सार्वजनिक परीक्षाओं में कदाचार के कारण परीक्षाओं में देरी और रद्दीकरण होता है, जिससे लाखों युवाओं की संभावनाओं पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। वर्तमान में अपनाए गए अनुचित तरीकों या किसी किए गए अपराधों से निपटने के लिए कोई विशिष्ट ठोस कानून नहीं है। यह जरूरी है कि परीक्षा प्रणाली की कमजोरियों का फायदा उठाने वाले तत्वों की पहचान की जाए और एक व्यापक केंद्रीय कानून द्वारा प्रभावी ढंग से निपटा जाए। विधेयक का उद्देश्य सार्वजनिक परीक्षा प्रणालियों में अधिक पारदर्शिता, निष्पक्षता और विश्वसनीयता लाना है और युवाओं को आश्वस्त करना है कि उनके ईमानदार और वास्तविक प्रयासों को उचित रूप से पुरस्कृत किया जाएगा और उनका भविष्य सुरक्षित है। इस विधेयक का उद्देश्य उन व्यक्तियों, संगठित समूहों या संस्थानों को प्रभावी ढंग से और कानूनी रूप से रोकना है जो विभिन्न अनुचित तरीकों में लिप्त हैं और मौद्रिक या गलत लाभ के लिए सार्वजनिक परीक्षा प्रणाली पर प्रतिकूल प्रभाव डालते हैं। ये स्पष्ट करता है कि बिल में परिभाषित उम्मीदवार बिल के दायरे में कार्रवाई के लिए उत्तरदायी नहीं होगा और संबंधित सार्वजनिक परीक्षा प्राधिकरण के मौजूदा प्रशासनिक प्रावधानों के तहत कवर किया जाना जारी रहेगा। विधेयक एक बार कानून बन जाने के बाद राज्यों के लिए अपने विवेक पर अपनाने के लिए एक मॉडल मसौदा होने का महत्वपूर्ण कार्य भी पूरा करेगा। इसके लिए बयान में ये भी कहा गया है कि यह राज्यों को आपराधिक तत्वों को उनकी राज्य स्तरीय सार्वजनिक परीक्षाओं के संचालन में बाधा डालने से रोकने में सहायता करेगा। इसके साथ ही आज का हमारा विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.